नमस्कार मेरे प्यारे बच्चों, Gyansindhu coaching classes में आज हम आप सभी को पढ़ाएंगे बिहारी का जीवन परिचय। बिहारी जी हाँ, जिन्हें बिहारी नाम से जानता जाना जाता है, Bihari lal के नाम से जाना जाता है। Bihari lal ka jivan parichay, जैसा कि कहावत है, तुलसी सूर कबीर बिहारी, इनसे बोर्ड परीक्षा हारी, तो ये एक सत्य वचन है। तुलसी, कबीर, बिहारी और सूर, ये हिंदी के महान प्रतिष्ठित प्रतिष्ठित और प्रतिष्ठित और प्रसिद्ध कवि हैं, महत्वपूर्ण हैं। तो ये हमेशा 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 पेपर्स में देखते हैं, यानी इनका जीवन परिचय आता है। वो चाहे इनका चैप्टर हो चाहे इनका जीवन परिचय हो, दोनों चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं। तो आज हम बिहारी का जीवन परिचय आराम से पढ़ेंगे और अगर आप ऐसे लिखते हैं तो ही आपको पूर्ण अंक मिलेंगे, अन्यथा आप अगर गड़बड़ तरीके से लिखते हैं तो पूरे अंक नहीं मिलेंगे। पहले तीन अंकों में आता था, लेकिन अब पांच अंकों में आपका जीवन परिचय आता है। जीवन परिचय में मात्र तीन हेडिंग्स आपको डालनी है, एक तो जीवन परिचय, दूसरी कृतियां और तीसरी भाषा शैली। बहुत ज़्यादा अनर्गल चीज़ें नहीं डालनी है। और सबसे पहले आपको संक्षिप्त परिचय देना है, जिसे आप फ्लो चार्ट का नाम दे सकते हैं। यहां पर सबसे पहले जन्म आपको डाल देना है। जन्म पंद्रह सौ पंचानबे ईस्वी या फिर सोलह सौ तीन ईस्वी। इनके जन्म के समय में तमाम विद्वानों में मतभेद है, कोई सोलह सौ पंचानबे मानता है तो कोई सोलह सौ तीन मानता है। अब आपको क्या याद करना है? आपको याद करना है सोलह सौ तीन ईस्वी में होता है जन्म किसका? Bihari lal जी का। किसका होता है? Bihari lal जी का सोलह सौ तीन ईस्वी में जन्म होता है और अन्य विद्वान के अनुसार पंद्रह सौ पंचानवे में होता है। दोनों बातें क्लियर कर लीजिए, पंद्रह सौ पंचानवे भी सही है, सोलह सौ तीन भी सही है। तो अब आप हमसे ये कमेंट मत कर देना कि सर आप गलत बताए हैं, दोनों सही हैं और जगह जगह पर, स्थान स्थान पर अलग अलग दोनों डेट्स मिलती हैं। तो आपको जो अच्छा लगे आप सोलह सौ तीन भी डाल सकते हैं और पंद्रह सौ पंचानवे भी डाल सकते हैं, दोनों सही है। बसुआ गोविंदपुर नामक गांव में इनका जन्म हुआ था, यह है जन्म स्थान। मृत्यु सोलह सौ तिरसठ ईस्वी में हुई थी, ये सत्य है, मतलब ये बिल्कुल क्लियर है, इसमें मतभेद नहीं है। पिता थे केशव राय, इनकी रचना मात्र है बिहारी सतसई, 719 दोहे हैं। अब यहां से एक प्रश्न आपका जरूर बनता है कि बिहारी सतसई में दोहों की संख्या कितनी है। तो दोहों की संख्या कितनी है? दोहों की संख्या है 713। अगर वो कहे बिहारी सतसई में छंदों की संख्या कितनी है तो 6 मिलाकर के 719 होती है। ठीक है, अब 719 क्या है? 719 टोटल छंद हैं बिहारी सतसई में। 719 टोटल छंद हैं, तो बिहारी सतसई में दोहों की संख्या कितनी है? 713, क्योंकि 6 सोरठा है, वो दोहे नहीं है। ठीक है, 6 क्या है? 6 आपके सोरठा हैं, 6 क्या है? सोरठा छंद है, और 713 दोहा हैं, तो दोहा और सोरठा दोनों मिलाकर के 719 हैं, और केवल दोहा 713 है, केवल सोरठा सात, केवल 6 हैं, तो 719 दोहों की है इनकी सतसई। ठीक है, बस बस इतना आप थोड़ा सा परिचय देंगे, फिर आप आगे को बढ़ेंगे। सबसे पहले आपको हेडिंग जो डालनी है वो है आपका जीवन परिचय। ठीक है, जीवन परिचय डालते समय आपको ध्यान देना है, क्या लिखना है? रीतिकाल के महान कलाकार महाकवि कविवर बिहारी का जन्म 1595 या 1603 ईस्वी में ग्वालियर के, ग्वालियर के कहां? बसुआ गोविंदपुर नामक गांव में हुआ था। बात क्लियर। रीतिकाल के प्रसिद्ध रीतिसिद्ध कवि कविवर बिहारी का जन्म 1603 ईस्वी में ग्वालियर के निकट बसुआ गोविंदपुर नामक ग्राम में हुआ था। ठीक, इनके पिता का नाम केशव राय था। पिता का क्या नाम था? केशव राव था। ये मथुरा के चौबे थे। ये क्या थे? मथुरा के चौबे जाति के थे, मथुरा के चौबे थे। आठ वर्ष की आयु में इनके पिता इन्हें अपने साथ ओरछा बुंदेलखंड ले गए थे। कहां ले गए थे? आठ वर्ष की मात्र आयु में इनके पिता जो केशव राय थे इन्हें ओरछा बुंदेलखंड ले गए थे। मात्र आठ वर्ष के थे कविवर बिहारी। ठीक, माथुर चौबे थे। आचार्य केशवदास जो थे वे इनके गुरु थे। केशवदास क्या थे?
महाकवि बिहारी के गुरु थे केशवदास। इतनी बात तो आपको एकदम क्लियर हो गई होगी, एकदम रट गया होगा, और अगर थोड़ा सा भी याद हो गया है तो ये आपका धर्म बनता है कि भाई साहब आपको शेयर करना है, क्योंकि निःशुल्क क्लासेस हैं और लाइफ फ्री रहता है, सब कुछ फ्री रहता है, पेड की बात नहीं करते हैं। तो आपका इतना उत्तरदायित्व गुरुदक्षिणा के रूप में जरूर बनता है कि आप एक बार सब्सक्राइब कर लें और इसे अपने दोस्तों में शेयर कर दें, हमारा प्रचार प्रसार कर दें आप, बस यही हमारी फीस होगी और कुछ नहीं। इतनी बात आपको क्लियर हुई। 1603 या फिर 1595 में इनका जन्म होता है। बसुआ गोविंदपुर नामक ग्राम में होता है, ग्वालियर के निकट। पिता का नाम केशव राय, माथुर चौबे जाति के ये थे और पिता का नाम केशव राय था। सोलह ईस्वी में इनकी मृत्यु होती है और आठ वर्ष की अवस्था में ओरछा बुंदेलखंड इनके पिता केशव राय ले आए थे और केशवदास इनके गुरु थे। याद रखिएगा, केशवदास अलग हैं और केशव राय अलग हैं। अगला थोड़ा सा और लिखेंगे, जो बिहारी हैं, बिहारी का बचपन ओरछा में बीता। कहां बीता? ओरछा में बीता बीता। युवावस्था में ये अपनी ससुराल मथुरा जाकर के रहने लगे थे, किंतु ससुराल में उचित सम्मान न मिलने पर इसके कारण वहां से कन्नौज के राजा मिर्जा जयसिंह के दरबार में चले गए थे। अच्छा, बात ही ससुराल की आती है तो कहना पड़ता है भाई साहब, ससुराल में घर जमाई बन के रहना कोई सम्मान की बात तो होती नहीं है। मतलब ये मजाक की बात है, सम्मान की बात होती नहीं है। अब उसमें ये रहता है कि लोग तो ये तो कहेंगे कि पांव बेगम के दबाने में बुराई क्या है, पांव बेगम के दबाने में बुराई क्या है, गर है खुजली तो खुजाने में बुराई क्या है, उम्र भर सास के टुकड़ों पे पला है तू तो मार ससुराल का खाने में बुराई क्या है। तो विशेष ये है ससुराल में रहने का फ़ायदा। तो कहा इनको, अब ससुराल में रहोगे सबके जीजा लगोगे, सबको बहनोई लगोगे, सब तुमको मजाक करेंगे, तुम तुमसे आनंद लेंगे, लुत्फ उठाएंगे। तो यही है। तो इसीलिए इनका क्या रहा, मन नहीं लगा बिहारी का। राजा मिर्जा जयसिंह के दरबार में ये चले गए थे कन्नौज के। और मिर्जा राजा जयसिंह क्या थे, ये कन्नौज के राजा थे। ससुराल में सम्मान नहीं मिला, ओरछा में इनका बचपन बीता था और युवावस्था में अपनी ससुराल मथुरा जाकर के रहने लगे थे। ठीक है, और वहां इन्हें पर्याप्त सम्मान मिला था। मिर्जा राजा जयसिंह ने इनको बहुत सम्मान दिया था। एक दोहे पर इनको एक स्वर्ण मुद्रा, एक अशर्फी देते थे। एक उनके दरबार में गए, सम्मान मिला, और उस समय राजा अपनी छोटी रानी के प्रेम पाश में फंसे हुए थे। ऐसा कहते हैं कि उस समय जो राजा जयसिंह थे अपनी छोटी रानी के प्रेम जाल में फंसे हुए थे और वह राजकाज प्रजा की ओर नहीं देख रहे थे। सारी चिंता छोड़कर हर समय अपने महल में पड़े रहते थे, पलंग पे पड़े रहते थे। तो बिहारी ने जब देखा यार ये तो आदमी गड़बड़ हो रहा है, तो राजा तो बिल्कुल गड़बड़ा रहा है, ये तो एक ही रानी के चक्कर में पड़ा हुआ है, दिक्कत हो जाएगी फिर। तो बिहारी ने उनको एक दोहा लिखकर आंखें खोलने के लिए भेजा। क्या भेजा दोहा, आप समझिए। कवि जो थे वो जगाने का काम करते थे, नीति के दोहे भी बिहारी लिखते थे। उन्होंने लिखा कि नहीं पराग नहीं मधुर मधु, नहीं विकास इही काल, अली कली ही सो बिंधो आगे कौन हवाल। नहीं पराग नहीं मधुर मधु, नहीं विकास इही काल, और अली कली ही सो बिंधो आगे कौन हवाल। ना तो पराग का पुष्प है, न मीठा मधु है, और न पूर्ण रूप से विकास इस काल में हो सकता है तुम्हारा, ना तुम्हारे राज्य का। जब भंवरा कली से ही बंधा रहेगा तो आगे क्या कहा जा सकता है, बताइए। हुँ? इस एक दोहे ने राजा की जिंदगी बदल दी, राजा की आंखें खोल दी। वे ठीक से राज्य की देखभाल करने लगे। दरबारी जीवन में बिहारी को बहुत सम्मान मिला। कहा जाता है कि राजा जयसिंह बिहारी को प्रत्येक दोहे की रचना पर एक स्वर्ण मुद्रा यानी एक अशर्फी दान में देते थे, पुरस्कार स्वरूप देते थे। सोलह में हिंदी का ये महारथी, इस महाकवि का परलोकवास हो जाता है। और रचनाओं की अगर हम बात करें तो इनकी विशेष रचनाएं नहीं हैं, मात्र एक रचना है बिहारी सतसई, और इसी एकमात्र रचना को रचकर बिहारी हिंदी साहित्य में रीतिसिद्ध कवियों में अमर हो गए। ठीक, तो रचना नहीं। अब आगे आपको टाल लेना है भाषा शैली। भाषा शैली पर अगर हम बात करते हैं तो भाषा शैली में सिर्फ इतना लिखना है कि बिहारी की भाषा साहित्यिक भाषा ब्रज है। बिहारी की भाषा साहित्यिक भाषा ब्रज भाषा है। ठीक है, यहाँ पे ये लिखना साहित्यिक ब्रज भाषा है, यहाँ पे भाषा काट देना, साहित्यिक ब्रज भाषा है। माधुर्यपूर्ण व्यंजना प्रधान शैली, प्रसाद गुण से युक्त सरस शैली एवं चमत्कारपूर्ण शैली का प्रयोग किया है। तो बिहारी ने व्यंजना शैली, सरस शैली, चमत्कारपूर्ण शैली, इन तीन शैलियों का प्रयोग किया है। उम्मीद है आपको पूरा का पूरा जीवन परिचय याद हो गया होगा, आपको रटने की आवश्यकता नहीं है। एक बार फिर से हम कहानी सुनाने की कोशिश करते हैं। पंद्रह सौ पंचानवे, उन्नीस सौ या फिर सोलह सौ तीन ईस्वी में बसुआ गोविंदपुर नामक गांव में ग्वालियर के जो निकट है वहां पर बिहारी का जन्म होता है। पिता का नाम केशव राय होता है और पिता का नाम केशव राय है तो गुरु का नाम केशवदास है। और ये मात्र आठ वर्ष की आयु में, ये माथुर चौबे जाति के थे और आठ वर्ष की आयु में ये ओरछा चले आते हैं बुंदेलखंड में, इनके पिताजी ले आते हैं। मथुरा ससुराल में इनका जवानी बेस बीतती है। फिर ये राजा जयसिंह के यहाँ चले जाते हैं। राजा जयसिंह के यहाँ इनको एक स्वर्ण मुद्रा मिलती है एक दोहे की रचना पर। तो मिर्जा राजा जयसिंह को देखते हैं कि मिर्जा राजा जयसिंह जो है वो अपनी नई रानी के प्रेम पाश में फंसा हुआ है और राज्य की ओर ध्यान नहीं देता, तो दोहा लिखकर भेजते हैं, नहीं पराग नहीं मधुर मधुर नहीं विकास इकाल अली कली ही सो बिंधो आगे कौन हवाल। तो राजा जयसिंह इस पर उसकी आंखें खुल जाती हैं और उनको बहुत पुरस्कृत करता है, सम्मान देता है। तो इसके बाद आप लिखेंगे रचनाएं। रचनाएं इनकी एकमात्र रचना है, क्या है? बिहारी सतसई है। और भाषा शैली में भाषा इनकी साहित्यिक ब्रजभाषा है। और शैली की अगर बात करें तो सरस, सरस यानी रसपूर्ण शैली है और व्यंजना शैली है और और कौन सी चमत्कारपूर्ण शैली, तीन चार शैलियों का इन्होंने प्रयोग किया है। बस इतना सा जीवन परिचय, बहुत ज़्यादा नहीं है। हमारे साथ ममता मिश्रा जी हैं, मिस्टर खिलाड़ी जी हैं, अंकिता जी हैं, नीतीश कुमार सिंह जी हैं और इतिशा यादव जी हैं, अंकिता है, मिस्टर खिलाड़ी विपुल जी हैं। ठीक है, चलिए ठीक है, अंकुश राजपूत जी, ठीक है, अंकुश जी आपकी बात पर ध्यान देंगे, क्लास 11 को पढ़ाएंगे। नहीं रोज़ ही तो पढ़ाते हैं, दो तीन दिन बिजी थे, ठीक है, रोज़ चलेगी, अब कल भी चलेगी भाई साहब, कल बिहारी के दोहे पढ़ेंगे हम लोग, काहे परेशान हो, है ना सोनू राजभर, डेली क्लास चलेगी, काहे परेशान हो। संस्कृत तो पढ़ा रहे हैं रेगुलर, अगर क्लास 10 की अलग वाली संस्कृत पढ़नी है तो आप प्लेलिस्ट देखिए। चलिए ठीक है, हम्म बहुत अच्छे।